नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Mini Vlogger Manish पर। दोस्तों, अब आज मैं एक नया पौधा लेकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। यह पौधा है अपराजिता का। अपराजिता जैसा कि आप जानते हैं, नीले नीले फूल इसमें खिलते हैं। काफ़ी अच्छा ये पौधा है और लकी प्लांट के रूप में भी लोग लगाते हैं। तो ठंड की मार की वजह से इसका आप क्वालिटी देख सकते हैं, इसकी पत्तियाँ देख सकते हैं कैसे सूख गया है, पूरा एकदम मुरझा के गिर गया है और उम्मीद बड़ा कम लग रहा है कि बचेगा, लेकिन आज बचाने का प्रयास मैं करूँगा। और इसमें आप देख सकते हैं कि ये तो पत्तियाँ ये सब डालियाँ नई नई जो सूख गया था, और लेकिन अगर यहाँ पर मैं इसमें हल्का सा खुरच के देख रहा हूँ तो यहाँ पर भी हरापन बचा हुआ है, यानी कि हो सकता है कि इसमें से फुटाव आए, इसमें नए नए इसके पंख अंकुरित हों, इसमें पत्तियाँ निकलें, तो उसको बचाने का एक आज अंतिम प्रयास मैं करूँगा। और मैं आप लोगों के सामने इसलिए इसको वीडियो ला रहा हूँ कि ऐसा कंडीशन काफ़ी लोगों के साथ हो गया होगा, क्योंकि जिस तरीके से ठंड पड़ा है इस बार तो काफ़ी लोगों का पौधा ख़राब हो चुका होगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसको आप अंततः ज़रूर देखें, क्योंकि इसमें मैं इसके मैं बारीकियों को बताऊंगा कि इसको बचाने के लिए क्या क्या किया जाए, इसमें क्या क्या डाला जाए, और उसी पर ये वीडियो आधारित है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि ये अपराजिता का पौधा है और ये एक क्रीपर प्लांट होता है, यानी लता के रूप में होता है। दीवार पर चढ़ना है, चढ़ा के इसको रख सकते हैं और दरवाजे पर रख सकते हैं चढ़ाकर, या फिर किसी पेड़ पर चढ़ा सकते हैं इसको। लेकिन मैं इसको उस रूप में नहीं रख रहा था, मैं इसको एक बुशी प्लांट में बना रहा था और इसे बन भी रहा था। जिस तरीके से छोटे के आकार में आप देख सकते हैं कि जड़ इसका मोटा है और इस एक बुशी रूप में बन रहा था। दुर्भाग्यवश ये ठंडी के मार्ग से ख़राब हो गया। तो इसको मैं पूर्णतः बचाने का प्रयास करूंगा। और आइए, बचाने के प्रयास में इसमें क्या क्या करना है, क्या क्या नहीं करना है, उसके बारे के बारे में हम लोग समझते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसके लिए क्या करना चाहिए। अगर आपके पौधे का कंडीशन ऐसा हो गया है तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए। तो आप सबसे पहले थोड़ा सा इसमें फंगिसाइड ऐसा आपके पास मार्केट मिल जाएगा, बीस या पच्चीस का मिलेगा, तो फंगिसाइड ले लें और उसका थोड़ा सा मात्रा इसमें आप निकाल लें। और दोस्तों, थोड़ा सा इसमें हल्दी मिला लें। हल्दी बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि ये कैल्शियम का इसमें भंडार होता है और पौधों के लिए इस समय ये वरदान के रूप में साबित होगा। तो जितनी मात्रा में आप फंगिसाइड मिला रहे हैं उतनी मात्रा में आप हल्दी मिला लें, दोनों को अच्छे से मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करें। और दोस्तों, ये है कि थोड़ा सा आप मार्केट से अगर जैविक खाद आपको मिले तो आप जैविक खाद का भी इसमें इस्तेमाल करें। ये जैविक खाद ये है, इतना आप ये गमले के हिसाब से ये सही है। और दोस्तों, थोड़ा सा इसमें मैं इधर आप देख सकते हैं ये एन पी के है, इसमें इसको एन पी के को भी आप इसमें मिला लें थोड़ा सा इस मात्रा गमले के लिए ये इतना पर्याप्त है। तो इसको मिलाने के बाद, और हल्दी है, फंगिसाइड है और जैविक खाद है, इन सब मिलाने के बाद अच्छे से इसमें हम डाल देंगे। और डालने के बाद इसको हम इसकी गुड़ाई कर देंगे। और आप भी करना बिल्कुल ना भूलें। अब मौसम बहुत सही हो गया है, अब आप अपने पौधों को रिपोर्ट कर सकते हैं, अपने पौधों को कटिंग कर सकते हैं, प्रूनिंग कर सकते हैं। तो अगर आप लाइट प्रूनिंग करना चाहते हैं तो ये मौसम परफेक्ट है और रिपोर्ट करने के लिए भी ये मौसम परफेक्ट है। इसलिए मौसम परफेक्ट है दोस्तों क्योंकि इसमें अब नई नई पत्तियां आती हैं। तो अगर आप पौधों की लाइट प्रूनिंग करनी है तो जहाँ से प्रूनिंग करेंगे वहाँ से भी आपकी पत्तियाँ आने शुरू हो जाएंगी। तो दोस्तों, मैंने मिला दिया हूँ इसको अच्छे से और आप ये है कि आप ये देख सकते हैं। अब इसको मैं थोड़ा सा निराई गुड़ाई कर दूँ इसको अच्छे से।
और आप भी बिल्कुल ये करें। हाँ इसको अच्छे से ऐसे आप अपने पौधों को ये करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। इसके बाद इसको जहाँ धूप वाला जगह हो वहाँ पे आप रख दें। और पानी अभी बहुत ज़्यादा इसको नहीं देना है, पानी उतना ही देना है जितनी की इसकी आवश्यकता है। अभी इसकी सारी पत्तियाँ गिर जाएँगी और ये हो सकता है कि पूरा ये डालियाँ भी तो सूख ही गया है, सूख भी जाएगा। तो अभी इसको हम कटिंग नहीं करेंगे क्योंकि अभी कटिंग करेंगे तो शायद ये नया नया पत्ती इसमें स्नान नहीं कर पाए, इसलिए अभी इसको बस केवल खाद पानी डाल के निराई गुड़ाई करके इसमें छोड़ दूँगा और उम्मीद करते हैं कि ये बच जाए, क्योंकि ये पौधा मुझे बहुत प्यारा है, इसलिए मैं इसको ज़्यादा संभाल कर रखना चाहता हूँ और इसमें मेरा पूरा फोकस रहेगा कि किस तरीके से बच जाए, क्योंकि ये इसलिए मेरे लिए ख़ास है क्योंकि ये किसी ने मुझे गिफ्ट दिया हुआ था और इसलिए मैं इसको संभाल कर रखना चाहता हूँ। और इसलिए भी ख़ास है क्योंकि ये अपराजिता है, नीलकंठ भी इसको बोलते हैं, तो नीले रंग का फूल है इसमें और भगवान विष्णु को भी बड़ा प्यारा पौधा है, इसलिए भी ख़ास है। तो दोस्तों आप भी ऐसा अपने पौधों में कर सकते हैं, अभी समय है और अब आप लगभग लगभग अपने सारे पौधों को रिपोर्ट कर सकते हैं, सारे पौधों क्या जिन पौधों की आवश्यकता हो। तो दोस्तों फाइनली मैं इसमें इसकी निराई गुड़ाई मैंने कर दिया हुआ है और इसमें हल्दी पाउडर, फंगिसाइड वगैरह, एनपीके वगैरह और, और जैविक खाद को डाल के मैंने इसको गुड़ाई कर दिया हूँ। आप देख सकते हैं और उम्मीद कर सकते हैं कि इसमें इसका जो पत्तियां हैं, इसकी पंखुड़ियां हैं, इसमें निकलें और इसमें फुटाव अच्छे से आए। और जैसे ही इसका फुटाव इसमें आएगा, इसमें पत्तियां आएंगी नई नई, मैं इसका वीडियो ज़रूर अपडेट करूँगा और ऐसे ही मैं रोचक जानकारी के साथ आपके साथ उपस्थित होता रहूँगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.